अध्ययन के क्रम में अब हम नवें सप्ताह तक पहुँच चुके हैं और इस सप्ताह में जिन दो इकाइयों का अध्ययन करने जा रहे हैं, उनका संबंध रामचंद्र शुक्ल की इतिहास दृष्टि से है। इन इकाइयों का अध्ययन करने से आप रामचंद्र शुक्ल के इतिहास लेखन से परिचित होंगे और साहित्य के इतिहास से संबंधित उनकी अवधारणा को भी समझ सकेंगे। आप यह जानेंगे कि रामचंद्र शुक्ल के लिखे Hindi Sahitya Ka Itihas में साहित्य का एक मुकम्मल इतिहास तो मिलता ही है, उससे भी अधिक महत्वपूर्ण बात यह है कि उसमें एक संगत साहित्य की इतिहास दृष्टि भी मिलती है। आपके सामने यह स्पष्ट होगा कि समाज की अपनी अपनी राजनीतिक, आर्थिक, सामाजिक, धार्मिक आदि परिस्थितियाँ होती हैं और रामचंद्र शुक्ल के अनुसार इन परिस्थितियों के हिसाब से उस समाज के लोगों की चित्तवृत्ति यानी उनकी वैचारिक चेतना का निर्माण होता है और बाद में इसी चेतना का प्रतिरूप हम साहित्य में देखते हैं। हम यह भी जानेंगे कि जब जब परिस्थितियाँ बदलती हैं तब तब लोगों के सोचने समझने के ढंग में भी बदलाव आता है और इसी कारण साहित्य में भी छोटे बड़े परिवर्तन होते रहते हैं। हमारे सामने यह बात खुलकर सामने आएगी कि यह ठीक है कि बुनियादी रूप से रामचंद्र शुक्ल की इस मान्यता में हमें कार्य कारण वाली पुरानी विधेयवादी दृष्टि की ही झलक दिखाई पड़ती है, किंतु अपनी अन्य महत्वपूर्ण विशेषताओं के कारण रामचंद्र शुक्ल का इतिहास आज भी हिंदी साहित्य के अध्येताओं के लिए क्यों महत्वपूर्ण बना हुआ है।